Okay so hey guys what's up welcome back on video. So guys आज हमारे पास है पेट्रॉन कंपनी का ये ईयरबड जो कि काफ़ी अच्छा है। एंड गाइज ये बजट रेंज में जो ईयरबड आता है उनमें से एक ईयरबड है। एंड ये गाइज मेड इन इंडिया है, तो आप लोग प्राउडली कह सकते हो मेड इन इंडिया एंड आपको made in India product use करना चाहिए। सो गाइज बात कर रहा हूँ मैं इस पेट्रॉन के ईयरबड के बारे में। एंड वीडियो शुरू होने से पहले ही मैं बता दूँ कि इस ईयरबड को मैं लगभग एक साल से यूज़ कर रहा हूँ। सो गाइज मुझे लगा कि आपको इस पर एक वीडियो बना के देना चाहिए, क्योंकि मार्केट में एंड यूट्यूब पर बहुत सारे ऐसे वीडियो हैं जो आपको बहुत ही बोलते हैं कि ये ईयरबड बहुत ही अच्छा है, बहुत ही फ़ायदे है, आपको लेना चाहिए, बट वो उतना अच्छा नहीं होता। बट गाइज ये नौ सौ निन्यानवे रुपये यानी एक हज़ार रुपये का जो ये ईयरबड है ये काफ़ी ही अच्छा है। आप इस वीडियो की अनबॉक्सिंग देख लीजिए, आपको खुद समझ में आ जाएगा कि आपके लिए ये ईयरबड कितना फ़ायदेमंद होगा। चलिए गाइज इसे अनबॉक्स करते हैं। अनबॉक्स करने से पहले मैं आपको इसके कुछ फीचर्स के बारे में बता दूँ। सो गाइज मैंने आपको कंपनी का नाम बता ही दिया है, पेट्रॉन कंपनी का नाम है। एंड गाइज जो इस ईयरबड का रेंज है वो है 10 मीटर, यानी 10 मीटर के रेंज में आपको ये ईयरबड बहुत ही अच्छे से वर्क करेगा। एंड इसके अंदर 300 सौ एम एच की बैटरी की कैपेसिटी है, देखने को हमें मिल जाएगी। एंड इसे एक घंटा चार्ज करने पर यह 12 घंटे का बैकअप देता है, तो आप लोग सोच सकते हैं कितना अच्छा बैकअप देता है। तो चलिए इसे फटाफट से अनबॉक्स करते हैं एंड देखते हैं कि इसका लुक हमें कैसा देखने को मिलता है। मैंने तो पहले ही देख लिया, चलिए आप लोग को मैं दिखाता हूँ। सो गाइस यहाँ से इसे ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद हमें अंदर की तरफ एक बॉक्स देखने को मिल जाता है। बॉक्स को हम बाहर की तरफ निकालते हैं। सो गाइस बॉक्स को बाहर की तरफ निकालने के बाद हमें अंदर बॉक्स में कुछ और कुछ देखने को नहीं मिलता है, तो बॉक्स को रखते हैं साइड में। बात करें अपने इस केस के बारे में तो यहाँ पे हमें क्यूआर कोड देखने को मिल जाता है। इसे स्कैन करने पे गाइज यहाँ पे हमें यूज़र गाइड मतलब इसे हम जब स्कैन करेंगे तो यहाँ पे बहुत सारी गाइडलाइंस आ जाएंगी कि इस ईयरबड को हमें कैसे यूज़ करना है। इसे रखते हैं साइड में। एंड यहाँ पे गाइज हमें एक welcome card देखने को मिल जाता है, इसे भी हम रखते हैं साइड में। बात करें अपने इस केस के बारे में, सो गाइज यहाँ से हमें इसे बाहर की तरफ निकाल लेता हूँ। एंड गाइज बात करें हमें और क्या क्या इस बॉक्स में देखने को मिल जाता है। सो गाइज यहाँ पे हमें कुछ देखने को मिल जाता है जो कि है एक केबल देखने को मिल जाता है, कुछ टिप्स देखने को मिल जाते हैं। चलिए केबल को मैं बाहर की तरफ निकालता हूँ। सो गाइज काफ़ी छोटा केबल है, आप लोग देख सकते हैं यूएसबी केबल, जिसकी मदद से हम इस केस को चार्ज कर सकते हैं। अब बात करें इस केस के बारे में, सो गाइज आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे अच्छी तरह से मेंशन किया हुआ है पेट्रॉन कंपनी। एंड इसे ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद गाइज यहाँ पे हमें अंदर भी प्रीमियम लुक देखने को मिलता है। सो गाइज यहाँ पे हमें लेफ्ट राइट मेंशन किया गया है, जिसकी मदद से हम ये समझ पाएंगे कि कौन से वाले सेक्शन में कौन सा ईयरबड चार्ज होगा। एंड यहाँ पे हमें एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, इसकी मदद से हम पता लगा पाएंगे कि हमारा ये ईयरबड केस कितने परसेंट चार्ज है। बात करें गाइज इस ईयरबड केस के बारे में तो आप लोग इसके लुक को देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा है एंड काफ़ी प्रीमियम लुक देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पे हमें एक चार्जिंग पॉइंट देखने को मिल जाता है, जिसकी मदद से हम ईयरबड केस को चार्ज कर पाएंगे यूएसबी केबल की मदद से। तो इसे भी रखते हैं साइड में। एंड बात करते हैं यहाँ पे अपने ईयरबड केस के बारे में। सो गाइज यहाँ पे हमें दोनों ईयरबड देखने को मिल जाते हैं। चलिए इसे बाहर की तरफ मैं निकाल लेता हूँ।
सो गाइज आप लोग देख सकते हैं जो ये ईयरबड है यहाँ पर भी मेंशन है लेफ्ट राइट, यहाँ पे आपको बड़े आसानी से मेंशन दिखाई देगा, जिससे आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आएगा कि कौन से ईयर में कौन सा वाला ईयरबड यूज़ करना है। एंड बात करें इसके लुक के बारे में तो आप लोग देख सकते हैं इसका भी लुक जो है वो काफ़ी अच्छा देखने को हमें मिल जाता है। एंड गाइज इस ईयरबड की मुझे एक सबसे खास बात ये लगी, आपने बहुत सारे ईयरबड को देखा होगा, मैं यहाँ पे कंपनी का नाम लेना नहीं चाहूँगा, आपने बहुत सारे ईयरबड को देखा होगा वो बहुत हैवी हैवी रहते हैं। जो ये ड्रम रहता है, इस वाले सेक्शन को हम ड्रम बोलते हैं, ये जो ड्रम वाला सेक्शन रहता है बहुत बड़े बड़े रहते हैं, जिससे हम कान में जब उसे लगाते हैं तो वो बहुत ही उभरा उभरा दिखाई देता है, जिससे हमारा जो लुक होता है ईयरबड का वो बहुत ही ख़राब हो जाता है। बट गाइज ये बहुत ही छोटा है, ये कान में बड़े आसानी से फिट हो जाएगा एंड पता भी नहीं चलता कि आपने ईयरबड लगाया। अगर ध्यान से देखेंगे तभी पता चलता है सामने वाले को कि आपने ईयरबड लगाया हुआ है। सो गाइज इसके लुक के बारे में बात करें तो आप लोग लुक देख ही रहे हैं, काफ़ी अच्छा एंड काफ़ी प्रीमियम लुक देखने को हमें इस ईयरबड में मिल जाता है। एंड इसके साउंड क्वालिटी के बारे में बात करें तो मैं आप लोगों को पहले बता दूं, इस ईयरबड को मैंने एक साल से यूज़ कर रहा हूं एंड काफ़ी अच्छा साउंड क्वालिटी हमें इस देखने को मिल जाता है। एंड 12 घंटे का बैकअप आपको इस ईयरबड में देखने को मिल रहा है, जो कि इसकी कीमत है नौ सौ निन्यानवे रुपये। सो गाइस आप नौ सौ निन्यानवे रुपये में और क्या लेंगे, 12 घंटे का बैकअप हमें इस ईयरबड में देखने को मिल रहा है। सो गाइस कुछ यही वीडियो था इस ईयरबड के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो प्लीज़ यार इस वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना। इस वीडियो में इतना ही।